teri meri doriyan के आज के एपिसोड में आप देखेंगे कि साहिबा को मेंटल हॉस्पिटल वाले एंबुलेंस में डाल के ले जाते हैं। गैरी अंगद को फ़ोन मिलाता है, लेकिन अंगद का फ़ोन नहीं लगता और अंगद फ़ोन नहीं उठाता। साहिबा को एंबुलेंस में ले जा रहे होते हैं, तभी अंगद की गाड़ी साहिबा की एंबुलेंस के बराबर से निकलती है और साहिबा अंगद को देखती है और चिल्लाती है अंगद, और अंगद साहिबा की आवाज़ सुन लेता है और अंगद कार के मिरर से साहिबा को देख लेता है। अंगद एंबुलेंस के पीछे गाड़ी लेके जाता है तो रास्ते में अंगद की गाड़ी ख़राब हो जाती है, तो वो गाड़ी से उतर के पैदल ही एंबुलेंस के पीछे भागने लगता है। इस बीच उसका गाड़ी से टकरा के एक्सीडेंट भी हो जाता है। अंगद साहिबा को ढूंढते हुए मेंटल हॉस्पिटल जाता है और वहाँ उसे साहिबा को देख लेता है। अंगद साहिबा के पास जाता है और उसे हक कर लेता है। साहिबा बेहोश हो जाती है। अंगद साहिबा को गोद में उठा के वहाँ से ले जाता है और Brar Mansion में वापस ले आता है। अंगद साहिबा को कमरे में ले जाता है और उसका ख्याल रखता है। तभी जसलीन और गैरी रूम में आते हैं और जसलीन पूछती है कि साहिबा ठीक है। जसलीन अंगद को सब सच बताती है कि क्या हुआ था, कि साहिबा तुम्हारा नाम लेके पूरे घर में भाग रही थी कि तुम्हारे सर पे कोई बड़ा सा पिलर गिर गया है और तुम्हें बहुत चोट लगी है और एम्बुलेंस बुलाने के लिए बोल रही थी। तभी जसलीन साहिबा का माथा चेक करती है और बोलती है कि अंगद, साहिबा तो बिल्कुल बर्फ़ की तरह ठंडी हो रही है। तो अंगद बोलता है कि आप इसका ख्याल रखो, मैं बस अभी आया। आगे आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अंगद Seerat से बोलता है कि मुझे पता है कि तुम्हारे दिल में मेरे लिए क्या फीलिंग्स हैं, अब तो साहिबा भी हमारे बीच में नहीं है, तो क्या तुम मेरे साथ एक नई शुरुआत करना चाहोगी? थोड़ी देर बाद अंगद बोलता है कि यही सुनना चाहती थी ना तुम, अब सुनो कि मैं तुम्हारे साथ क्या करना चाहता हूँ। अंगद Seerat को हाथ पकड़ के ले जाता है और घर से बाहर निकाल देता है। ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए Mestarlet Entertainment.